नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा 31 जनवरी 2021 को ली जाएगी। इस संबंध में सीबीएसई के सेक्रेटरी और सी टेट के डायरेक्टर ने आदेश जारी किया है। गौरतलब है कि यह परीक्षा 5 जुलाई 2020 को निर्धारित थी, लेकिन कोविड 19 महामारी के कारण इसे स्थगित कर दिया गया था। सीबीएसई ने इस परीक्षा की नई तिथि घोषित कर दी है। बता दें कि सीबीएसई केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा देश के 135 शहरों में लेने वाला है। जिनको भी अपना एग्जाम सेंटर बदलवाना हो वे 7 से 16 नवंबर तक आवेदन करके बदलवा सकते हैं। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार रांची सहित आसपास के इलाके में अगले कुछ दिनों तक आसमान साफ रहेगा। न्यूनतम तापमान में लगातार गिरावट के आसार हैं। मौसम विभाग की ओर से जारी किए गए अनुमान के अनुसार 24 घंटे में न्यूनतम तापमान में 1 डिग्री जबकि 48 घंटे में 2 डिग्री सेल्सियस से भी नीचे गिर सकता है। तापमान गिरने के कारण ठंड और बढ़ेगी। मौसम विभाग की ओर से कहा गया है कि 9 नवंबर तक आसमान साफ रहेगा। आठवीं बोर्ड के असफल छात्रों को मिलेगा 20% ग्रेस मार्क्स। आठवीं बोर्ड में असफल छात्रों के लिए विशेष परीक्षा का आयोजन नहीं किया जाएगा। जो भी छात्र छात्रा असफल हुए हैं उन्हें 20% ग्रेस मार्क्स देकर पास किया जाएगा। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के प्रस्ताव पर बुधवार को मुख्यमंत्री hemant Soren ने अपनी मंजूरी दे दी है। मुख्यमंत्री hemant Soren ने आठवीं बोर्ड में असफल परीक्षार्थियों को 20% ग्रेस देकर फिर से परीक्षाफल प्रकाशित करने के प्रस्ताव पर स्वीकृति दी है। बता दें कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने जनवरी में आठवीं बोर्ड की परीक्षा ली थी, जिसमें बयालीस हजार तीन सौ चौबीस परीक्षार्थी असफल रहे थे। टाटा स्टील में 500 कर्मचारी पुत्रों की होगी बहाली। टाटा स्टील के पूर्व और वर्तमान रजिस्टर्ड कर्मचारी पुत्रों को इस कोरोना काल में टाटा वर्कर्स यूनियन ने नियोजन का बड़ा तोहफा दिया है। यूनियन अध्यक्ष आर रवि प्रसाद की पहल के बाद करीब 10 वर्षों के बाद कर्मचारी पुत्रों की बहाली पर बुधवार को प्रबंधन और यूनियन के बीच समझौता हो गया है। बता दें कि इसके तहत 500 कर्मचारी पुत्रों की 3 वर्षों में बहाली होगी। सभी के लिए एक एग्जाम लिए जाएंगे। स्किल समिट के तहत डेढ़ लाख युवाओं को दिए गए ऑफर लेटर की होगी जांच। मुख्यमंत्री। झारखंड विधानसभा के द्वितीय सत्र में स्किल समिट 2018 और ग्लोबल स्किल समिट 2019 में जिन व्यक्तियों को ऑफर लेटर दिए गए उनके नियोजन को लेकर पूछे अल्पसूचित प्रश्न में विधायक प्रदीप यादव ने कई गंभीर सवाल खड़ा किए थे। उन्होंने सरकार से इस मामले की जांच एवं स्वतंत्र जांच एजेंसी से कराने की मांग रखी थी। जो मुख्यमंत्री hemant Soren ने इस मुद्दे का अत्यंत गंभीर मानते हुए स्वतंत्र जांच एजेंसी से इसकी जांच कराने का निर्णय लिया है।
बता
कि 2019 में एक लाख तैंतीस हजार जबकि 2018 में छब्बीस हजार छह सौ चौहत्तर लोगों को ऑफर लेटर दिया गया था।
बाबूलाल मरांडी पर दल बदल का मामला चलेगा। भाजपा विधायक दल की बैठक में बाबूलाल मरांडी को सर्वसम्मति से विधानमंडल दल का नेता चुनकर उन्हें विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष का दर्जा दिए जाने का आग्रह किया गया था। लेकिन अब विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो की ओर से बाबूलाल मरांडी समेत तीन विधायकों के खिलाफ दसवीं अनुसूची के तहत दल बदल का मामला चलाने को लेकर जारी नोटिस से नेता प्रतिपक्ष की मान्यता का मामला और कुछ समय तक लटक जाने की संभावना बन गई है। पाकुड़, गोड्डा, दुमका, बोकारो में नशा के खिलाफ अभियान में कुछ भी मादक पदार्थ नहीं मिला। नशा के खिलाफ अभियान में चार जिले पाकुड़, गोड्डा, दुमका और बोकारो में कुछ भी मादक पदार्थ बरामद नहीं हुआ है, जबकि अन्य बीस जिलों में शराब सहित अन्य सामान बरामद किए गए हैं। बता दें कि झारखंड में डीजीपी के निर्देश के बाद नशा के खिलाफ लगातार अभियान चलाया जा रहा है। इस क्रम में बुधवार को चलाए गए अभियान में राज्य में बाईस हजार आठ सौ तिरानवे किलो जावा महुआ, तेईस सौ छियासी लीटर जावा महुआ और कई अंग्रेजी बोतल बरामद किए गए। नौकरी और अन्य मांगों को लेकर आंदोलनरत आठ संगठनों से कृषि मंत्री ने की मुलाकात। झारखंड सरकार के विभिन्न संस्थानों में नौकरी और अन्य मांगों को लेकर आंदोलनरत विभिन्न संगठनों का प्रतिनिधिमंडल प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष रामेश्वर उरांव द्वारा गठित उच्च स्तरीय समिति से बुधवार को पार्टी कार्यालय में मुलाकात की। बैठक में मंत्री बादल पत्रलेख ने आठ संगठनों से अलग अलग मुलाकात की, जिसमें पंचायत सचिव, शिक्षक पात्रता परीक्षा jtet, गृह रक्षा वाहिनी होमगार्ड, कारा वाहन चालक, जिला पुलिस, उत्पाद सिपाही, झारखंड सशस्त्र पुलिस बल, घंटी आधारित अनुबंध सहायक प्राध्यापकों का प्रतिनिधिमंडल अलग अलग मुलाकात की। जेएसएससी के नए अध्यक्ष सुधीर त्रिपाठी बने। भारतीय प्रशासनिक सेवा के सेवानिवृत्त अधिकारी सुधीर त्रिपाठी झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। इस संबंध में मुख्यमंत्री hemant Soren ने श्री त्रिपाठी को झारखंड कर्मचारी सेवा आयोग का अध्यक्ष नियुक्त करने से संबंधित प्रस्ताव को स्वीकृति दे दी है। बता दें कि उन्नीस सौ पचासी बैच के अधिकारी रहे श्री त्रिपाठी इससे पहले 1 अप्रैल 2019 से 26 सितंबर 2020 तक झारखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के पद पर थे। इससे पहले श्री त्रिपाठी 28 फरवरी 2018 से 31 मार्च 2019 तक राज्य के मुख्य सचिव के पद पर थे। लोहरदगा डीसी ने आपदा प्रबंधन की बैठक की। लोहरदगा डीसी कुमार टोप्पो की अध्यक्षता में बुधवार को जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक हुई। बैठक में कोरोना संक्रमण से बचाव और रोकथाम के लिए प्राप्त आवंटन का भुगतान संबंधित प्रखंडों व विभागों को करने से पूर्व आवश्यक वाउचर प्राप्त कर उसकी जांच कर ली जाए। साथ ही कोरोना के भावी संक्रमण के लिए भी पूरी तैयारी रखी जाए। बैठक में कोविड नाइन्टीन के नोडल पदाधिकारी ने बताया कि दूसरे देश जैसे स्पेन, जर्मनी, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में दूसरे चरण की तैयारी चल चुकी है।
झारखंड में 301 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से 105, बोकारो 9, चतरा 7, देवघर 24, धनबाद 23, दुमका 2, पूर्वी सिंहभूम 48, गढ़वा 5, गोड्डा 9, गुमला 5, हजारीबाग 11, जामताड़ा 8, खूंटी 5, कोडरमा 12, लातेहार 1, लोहरदगा 2, पलामू 2, रामगढ़ 5, साहिबगंज 1, सरायकेला 1, सिमडेगा 2, पश्चिमी सिंहभूम से 14 मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख तीन हज़ार एक सौ अट्ठासी है, जबकि संतानवे हज़ार चार सौ अस्सी लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ चौरानवे की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या तिरासी लाख तिरसठ हज़ार चार सौ बारह है, जबकि सतहत्तर लाख दस हज़ार छः सौ तीस लोग स्वस्थ हुए और एक लाख चौबीस हज़ार तीन सौ चौवन की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस पचास हज़ार चार सौ पैंसठ मिले हैं, जबकि पचपन हज़ार आठ सौ तिहत्तर मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में इस समय एक्टिव केस पाँच लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ सात है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस अड़तालीस सौ चौदह है। छठ पर्व को लेकर सत्रह तक सभी घाट को तैयार करने का आदेश। छठ महापर्व के दौरान राजधानी में लाखों लोग तालाब व घाटों पर भगवान भास्कर को अर्घ्य देते हैं। इस दौरान घाट आने वाले श्रद्धालु को किसी भी प्रकार की परेशानी का सामना न करना पड़े, इसके लिए रांची नगर निगम ने तैयारी शुरू कर दी है। निगम ने शहर के 33 ऐसे तालाबों और अन्य घाटों की सूची तैयार की है, जहां हर वर्ष हजारों की संख्या में लोग छठ के दौरान जुटते हैं। इन घाटों को छठ से पहले तैयार करने के लिए निगम ने पदाधिकारी से लेकर कर्मचारी की तैनाती कर दी है। सबको निर्देश दिया गया है कि हर हाल में सभी घाट को 17 नवंबर से पहले पूरी तरह से तैयार कर लिया जाए। सरजू राय के कार्यालय पर तोड़फोड़। जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरजू राय के बारीडीह कार्यालय में बुधवार की शाम असामाजिक तत्वों ने तोड़फोड़ की। एक स्टाफ पर जानलेवा हमला भी किया। घायल स्टाफ को एमजीएम अस्पताल में भर्ती कराया गया है। डीजीपी ने लद्दाख से लौटे पुलिसकर्मी को प्रशस्ति पत्र और प्रतीक चिन्ह देकर किया सम्मानित। झारखंड के डीजीपी एमवी राव ने बुधवार को पुलिसकर्मी कामेश्वर कुमार रजक को प्रशस्ति पत्र और प्रतीक चिन्ह देकर सम्मानित किया। बता दें कि लद्दाख के हॉट स्प्रिंग में अखिल भारतीय पुलिस पार्टी का बासठवां वार्षिक कार्यक्रम के सदस्य के रूप में झारखंड के गिरिडीह जिला के परिचारी कामेश्वर कुमार रजक का चयन किया गया था। झारखंड की अर्थव्यवस्था ने पकड़ी रफ्तार। झारखंड की अर्थव्यवस्था ने अब रफ्तार पकड़ ली है। राज्य में अक्टूबर महीने में पिछले साल की तुलना में वस्तु एवं सेवा कर में तेईस फीसदी से ज़्यादा राशि की वसूली हुई है। बता दें कि इससे झारखंड में कारोबार और सेवाओं में उछाल के संकेत मिल रहे हैं। पिछले साल अक्टूबर महीने में झारखंड में जीएसटी मद में चौदह सौ सैंतीस करोड़ वसूली हुई थी, जो कि इस साल अक्टूबर महीना में बढ़कर सत्रह सौ इकहत्तर करोड़ रुपए हो गई है।
पलामू में क्राइम मीटिंग, एसडीपीओ ने दिए निर्देश। एसडीपीओ संदीप कुमार गुप्ता के नेतृत्व में बुधवार को क्राइम मीटिंग का आयोजन किया गया। मौके पर क्षेत्र के सभी थाना प्रभारी, सर्किल इंस्पेक्टर मौजूद थे। एसडीपीओ संदीप कुमार गुप्ता ने सभी थाना प्रभारियों को निर्देश दिया कि थाना में लंबित पड़े फाइलों को जांच कर अविलंब अभियुक्तों की गिरफ्तारी सुनिश्चित करें। उन्होंने कहा कि नियमित रूप से वाहनों का चेकिंग करें, साथ ही सीमा क्षेत्र में नियमित गश्ती करें। एसडीपीओ ने सभी फरार व वारंटी को गिरफ्तार करने सहित कई निर्देश दिए हैं। अर्नब गोस्वामी की गिरफ्तारी ने आपातकाल की याद ताज़ा कर दी। दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने रिपब्लिक भारत टीवी के हेड अर्नब गोस्वामी की मुंबई पुलिस द्वारा हुई बर्बर गिरफ्तारी पर तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कड़ी निंदा की है। प्रकाश ने बुधवार को कहा कि प्रेस की स्वतंत्रता कांग्रेस पार्टी को कभी बर्दाश्त नहीं। जैसे आपातकाल के दौरान कांग्रेस ने प्रेस की आज़ादी पर हमला बोला था, आज फिर महाराष्ट्र में इनकी पुनरावृत्ति हुई है। छात्रवृत्ति मामले में सीएम सिर्फ राजनीतिक फायदे के लिए बयानबाजी दे रहे हैं। अल्पसंख्यक विद्यार्थियों के छात्रवृत्ति के फर्जीवाड़े का खुलासा होने के बाद प्रदेश भाजपा ने पिछली सरकार की स्थिति को स्पष्ट किया है। प्रदेश भाजपा की ओर से कहा गया है कि छात्रवृत्ति के इस फर्जीवाड़े पर रघुवर सरकार ने रोक लगाई थी। बुधवार को प्रदेश कार्यालय में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने कहा कि मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक अल्पसंख्यक छात्र छात्राओं के लिए छात्रवृत्ति केंद्र सरकार के नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल से डीबीटी के माध्यम से सीधे विद्यार्थियों के खाते में केंद्र सरकार के द्वारा भेजी जाती है। रांची बुंडू थाना ने नब्बे कार्टून गुटखा बरामद किया। बुंडू थाना पुलिस ने धुरवा मोड़ से तीन पिकअप वैन में लदे नब्बे कार्टून कमला पसंद गुटखा और तीस बोरा ज्यादा बरामद किया है। एसडीपीओ अजय कुमार ने बुधवार को बताया कि गुप्त सूचना मिली थी कि बंगाल से तीन बोलेरो पिकअप वैन में गुटखा लाद कर रांची भेजा जा रहा है। सूचना के बाद थाना प्रभारी रमेश कुमार के नेतृत्व में धुरवा मोड़ पर वाहन जांच शुरू की गई। पूजा समिति चयन प्रक्रिया पर दुर्गाबाड़ी समिति ने उठाए सवाल। रांची जिला प्रशासन ने राज्य सरकार के गाइडलाइन के अनुसार नवरात्र पूजा करने को लेकर शहर के चार आयोजकों बिहार क्लब दुर्गा पूजा समिति, चंद्रशेखर आजाद दुर्गा समिति, कडरू दुर्गा पूजा समिति एवं AG colony OCC Durga club Durga Puja समिति को प्रोत्साहन स्वरूप प्रशस्ति पत्र दिया है। प्रशस्ति पत्र उपायुक्त छवि रंजन के द्वारा दिया गया। अब अन्य पूजा समिति चयन प्रक्रिया पर सवाल उठा रहे हैं। बता दें कि अल्बर्ट एका चौक स्थित प्रसिद्ध दुर्गाबाड़ी मंदिर के सह सचिव प्रदीप राय बाबू ने कहा कि जिला प्रशासन की चयन प्रक्रिया पारदर्शी नहीं है।
स्कूल खोलने से पहले की तैयारी, रांची जिला में 90 प्रतिशत शिक्षकों ने कराया संक्रमण जांच। झारखंड सरकार की ओर से स्कूल खोलने को लेकर किसी भी तरह का दिशा निर्देश स्कूल को नहीं मिला है, लेकिन स्कूल द्वारा पहले से ही तैयारी शुरू कर दी गई है। बता दें कि इस दिशा में राज्य के सभी स्कूलों के शिक्षकों को कोविड की जांच कराना अनिवार्य किया गया है। इसके तहत राज्य के जिला के शिक्षा पदाधिकारी को शत प्रतिशत जाँच करवाने को लेकर निर्देश दिया गया है। रांची जिला में नब्बे फीसद शिक्षकों ने कोविड की जांच करा ली है। ट्रैक्टर, ट्रॉली और टैंकर के लिए अब देना होगा टैक्स। ट्रैक्टर, ट्रॉली, टेलर और टैंकर के लिए झारखंड सरकार ने नया फार्मूला लागू किया है। अब ट्रॉली, टैंकर व टेलर में ब्रेक सिस्टम रहेगा, साथ ही साथ लाइट की भी व्यवस्था होगी। साथ ही अन्य गाड़ियों की तरह अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भी होगा। इससे एक तरफ दुर्घटनाओं में कमी आएगी, साथ ही सरकार को राजस्व का भी फायदा होगा। शुरू में इसको लेकर काफ़ी दुविधा थी। पहले कई ट्रैक्टरों की खरीदारी खेती के लिए लोग करते थे, बाद में इसका इस्तेमाल व्यावसायिक के तौर पर करने लगे हैं। इससे सरकार को राजस्व का नुकसान होने लगा है। रामगढ़ में तीन दिनों तक भव्य रूप से मनेगा गंगा महोत्सव। डीसी रामगढ़ उपायुक्त संदीप सिंह की अध्यक्षता में रामगढ़ जिला में बृहत रूप से गंगा महोत्सव के आयोजन के लिए बैठक की गई। बैठक के दौरान उपायुक्त संदीप सिंह ने जानकारी दी कि रामगढ़ जिले में 9 से 11 नवंबर तक बृहत रूप से गंगा उत्सव का आयोजन किया जाएगा। धरना दे रहे पर्यटक मित्रों से सांसद संजय ने की मुलाकात। रांची के सांसद संजय सेठ ने बुधवार को हुंडरू फॉल जाकर पर्यटक मित्रों जो अपने विभिन्न मांगों को लेकर धरना पर बैठे थे, उनसे धरना स्थल पर जाकर मुलाकात की और उनकी समस्याओं को सुना। पॉलिटेक्निक में दाखिला के लिए 14 को जारी होगी मेधा सूची। झारखंड के सरकारी तथा गैर सरकारी पॉलिटेक्निक संस्थानों में संचालित डिप्लोमा पाठ्यक्रम में इस साल दाखिला मैट्रिक या अन्य समकक्ष परीक्षा के प्राप्तांकों के आधार पर होगा। इसके लिए 14 नवंबर को मेधा सूची जारी की जाएगी। बता दें कि कोरोना वायरस के संक्रमण के कारण इस साल प्रवेश परीक्षा आयोजित करने के बजाय प्राप्तांक के आधार पर नामांकन लेने का निर्णय लिया गया है। धन्यवाद। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर अवश्य करें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें।